अफगानिस्तान एकवर तालिवानी हिंसा की चपेट में आ चुका है यह तो हम सभी जानते हैं कि जिस तरह अफगान ने प्रूरता दिखाई है उससे पूरा देश वाकिफ है साथि उसने देश के बड़े हिस्तों पर अपहिंसा के बल्बूते कपज़ा कर लिया है जिसको लेकर पूरी दुनिया में चिंता जटाई जा रही है वहीं हाल ही में अफगान से ताज़ा मामल सामने आया है जी हाफगानिस्तान की राज़धानी काबुल में गुरुद्वारा करते परवान पर चरम पंथी हमला हुआ है जिसमें अधिकारियों के अनुसार एक आम नागलिक और एक तालिबान सुरक्षकरमे की मौत हो गई है औ से पहले मीजा रिपोर्ट्स के अनुसार अफगानिस्तान की तालिबान सरकार निके ग्रहम अंतलाले के परवक्ता अब्दुल अफिर टकूर ने बताया कि गुरुद्वारे के बाहर कई धमाके हुए जिसके बाद से हतियार बंद चबरम पंथी गुरुद्वारे परिसर क की भीतर चलि गए ऊथानी अधिकारि घुरुद्वारे के बी width के बीटर लगबगаюсь किहहा अनुन करन के बहुतirl नहीं आया है कि उन्साधसे को लेकर पंचाब के बिजASTर बहुत मौने ने का बयान सामय आया जिसमें और उने काफी दुख जताया और कहा कि ये काफी दुखर्द घटना है। ये पहली बार नहीं हुआ है, वहां तीन-चार महिने में अलपसंध्यक समुदाय पर हमला होता ही रहा है। मैं प्रधार मंतरी से निवेदन करता हूँ कि अफगानिस्तान की राज़तूत को बिला कर एक सक्त संदेज भीजा जाए। हाली में मीडिया रिपूर्ट्स में सामने आई कि अफगानिस्तान की राज़धानी काबल में दो लोगों के मारे जाने की ख़बर है। और बाकी वहां के हालात कम भीर माने जा रहा है। मादला मानना जा रहा है कि पाकिस्तान में जिससारहे हैं पंडितों पर आट प्र है धाया जा रहा है वही इस तरीके से चिक्षापर भी अफगानिस्तान में अप्सप्स्राइब scripture crack